हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में NCERT maths class 8th squares and square roots chapter 6 exercise 6.1 का क्वेश्चन नंबर 2 मैं सॉल्व कराने जा रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर 2 इस प्रकार है, the following numbers are obviously not perfect squares, give the reason. Reason हमें देना है सिर्फ इसमें, वो कह रहा है कि ये नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, बट इसमें रीजन देना है। तो इसके पहले हम इससे, इसके दो रूल्स समझ लें। एक तो ये कि अ नंबर हैविंग 2, 3, 7 और 8 at unit place is never a perfect square. मतलब किसी भी नंबर के अगर यूनिट प्लेस पे 2 हो या 3 हो या 7 हो या 8 हो तो वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। ये एक बात तो ये आप ध्यान रखें। दूसरा जो रूल है वो ये है कि a number having odd numbers of zeros at the end is never a perfect square. अगर किसी नंबर के आखिरी में, मतलब यूनिट आखिरी में एंड में जो है ऑड नंबर ऑफ जीरोज है। ऑड नंबर ऑफ जीरोज का मतलब क्या हुआ कि अगर 0 1 है तो ये ऑड नंबर हो गया ना, या फिर 3 है ये भी ऑड नंबर हो गया, या 3 नहीं है तो 5 है। तो इस तरह से 1 हो, 3 हो, 5, 7, इस तरह से अगर जीरोज हैं तो इसको बोलेंगे ऑड नंबर ऑफ जीरोज। तो ऐसे नंबर का स्क्वायर जो, जो ऐसा नंबर जो है कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। तो number having odd number of zeros at the end is never a perfect square. वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं हो सकता, मतलब उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो पूरा पूरा नहीं निकलेगा, ये कहने का मतलब है इसमें, ठीक है। तो ये तो उसने कहा ही है कि ये हमें बताना है कि the following numbers are obviously not a perfect square. तो अब इसके रीजन हमें देने हैं। तो रीजन देने में हम क्या करेंगे कि या तो हम इस तरह से लिख लें, जैसे कि इसमें 7, ये फर्स्ट से लेके और यहाँ तक की, यहाँ तक के numbers पे हम फर्स्ट वाले का क्लोज दे दें, और इसमें जो ये दिए हुए हैं, अ, 7 और 8 वाले पार्ट जो हैं इसके लिए सेकंड क्लोज दे दें, या दोनों को एक साथ लिख दें, एक ही बात है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप चाहें तो ऐसे अलग-अलग करके भी लिख सकते हैं कि इनके लिए ये वाला रूल लगा दें और इनके लिए ये वाला रूल लगा दें, या दोनों को कंबाइन करके लिख लें। तो अगर इसके लिए लिखेंगे तो इन सब के लिए क्या लिखेंगे, इस फर्स्ट वाले रूल को लगाएंगे तो यहाँ पे लिखेंगे कि as we know that a number having 2, 3, 7 और 8 at unit place is never a perfect, uh, square. So फिर लिखेंगे therefore 1057 is not a perfect square because its unit place is 7। तो इस तरह से बाकी सब में ऐसे फिगर चेंज कर देने हैं, लिखना इसी तरीके से है, ठीक है। अगर इसको लिखना है आपको सेवन्थ और एट्थ वाले क्वेश्चन को, तो इसको कैसे लिखेंगे, तो सेवन्थ और एट्थ में से हम सेवन्थ को एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं। तो इसमें क्या लिखना है, हम सबसे पहले तो यही लिखेंगे कि as we know a number having odd numbers of zeros at the end is never a perfect square. तो यहाँ पे लिखेंगे therefore, uh, triple two triple zero is not a perfect square because It has odd number of zeros at the end, because it has odd number of zeros at the end. तो इस तरह से ये पूरा क्वेश्चन कवर हो जाएगा। और अगर इसको नोट डाउन करना है आपको तो इस तरह से आप कंबाइंड में लिखना है तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। तो इसको वीडियो को पॉज करके और आराम से इसको आप नोट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये फर्स्ट वाले का लिखा हुआ है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और उसके बाद में ये सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ। तो इस तरह से ये सारे क्वेश्चंस के इसमें आंसर्स इस तरह से हमने लिख दिए हैं और वैसे समझा ही दिया है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you, thank you very much.